दोस्तों, एक बार रतन टाटा का सामना एक गैंगस्टर से हुआ। कंपनी के कर्मचारी भी उस गैंगस्टर से डरे हुए थे, लेकिन रतन टाटा ने कैसे उस गैंगस्टर का सामना किया, इसका एक वीडियो काफ़ी समय पहले वायरल हुआ था। इस वीडियो में रतन टाटा खुद घटना को बताते हुए दिखाई दे रहे थे। इस वीडियो को कोलंबिया बिजनेस स्कूल ने पहली बार नवंबर 2013 में शेयर किया था, लेकिन अब फिर से ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। क्या है इस वीडियो में, चलिए और आपको बताते हैं। ये वाक्य है साल 1980 के आसपास का। तब रतन टाटा को टाटा संघ के चेयरमैन का पद संभालने महज पंद्रह दिन का ही समय बीता था। एक गैंगस्टर उनकी कंपनी टाटा मोटर्स से रंगदारी वसूलने की कोशिश कर रहा था। उसके पास 200 तोड़फोड़ करने वाले अहिंसक और डराने वाले लोग थे। हालांकि कंपनी में काम करने वाले करीब 4000 कर्मचारी का इन लोगों से कोई लेन देन नहीं था। कंपनी मैनेजमेंट ने उस समय कर्मचारी संघ ने उनको हल्के में लिया था। लेकिन बाद में गैंगस्टर के दबाव में रतन टाटा ने आने के बजाय उनका सामना करने का फैसला किया। रतन टाटा कहते हैं कि उस गैंगस्टर को खुश करने के लिए मुझे बहुत सारी सलाह दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने दूसरा रास्ता चुना और उसका सामना करने का फैसला किया। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो टाटा मोटर्स की यूनियन पूरी तरह एक गैंगस्टर यूनियन में बदल जाती। रतन टाटा कहते हैं कि उन्हें पता था कि अगर उन्होंने हार मान ली तो ये कभी खत्म नहीं होगा। उन्होंने बताया कि उस वक्त पुलिस भी अस्थायी थी और गैंगस्टर टाटा मोटर प्लांट के कर्मचारी पर हमला कर रहे थे। गैंगस्टर से डराने और संदेश भेजने के लिए टाटा मोटर्स के कुछ अधिकारियों पर चाकू से भी हमला किया। गैंगस्टर से लगातार धमकियां मिलती रही, लेकिन मैंने भी ना झुकने का फैसला कर लिया था। बदमाश यहीं नहीं रुके। रतन टाटा ने बताया कि उस गैंगस्टर ने हड़ताल की अपील कर दी थी और प्लांट के संचालक को रोक दिया था। कर्मचारी अपने परिवार के डर से प्लांट में वापस आने से डर रहे थे। ऐसे में वर्कर्स के डर को दूर करने के लिए रतन टाटा खुद उस प्लांट में तीन दिन रहे। इस दौरान उन्होंने बोनस की भी घोषणा कर दी थी, जिसके बाद ये हड़ताल खत्म हो गई थी। रतन टाटा बताते हैं कि वो गैंगस्टर कहता रहा कि प्लांट बंद है। हमने ये दिखाने के लिए कुछ विज्ञापन निकाले कि लोग उस प्लांट में लौट आए। उसने जब देखा कि कर्मचारी सब एक हैं तो आखिरकार वह हार गया। बाद में उस गैंगस्टर को पुलिस ने हस्तक्षेप के बाद गिरफ्तार कर लिया था। जब वह जेल से रिहा हुआ तो उस गैंगस्टर ने रतन टाटा को मारने की सुपारी भी दी थी। तो दोस्तों, ये था वो वाक्य जब रतन टाटा आए थे मुसीबत में। आज के लिए इतना ही, मिलता है किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।